नमस्कार, गीता ऑनलाइन ऑडियो सीरीज़ में आपका स्वागत है। हमारे साथ गायत्री मंत्र बोलिए। सबसे पहले ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। जैसा कि पिछले एपिसोड में हम लोगों ने अध्याय दो का दस श्लोक तक हम लोगों ने आ, किया था। अब श्लोक नंबर दस से आगे चलेंगे। श्लोक नंबर ग्यारह से जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि भगवान बोलना शुरू करते हैं। अब तक तो सिर्फ़ अर्जुन ही बोल रहा है बोल रहा है बोल रहा है और लगातार बोल अर्जुन बोलते जा रहे हैं और निगेटिविटी की पराकाष्ठा पे हैं। हम सभी लोग भी ऐसे ही कोई भी समस्या आ जाने से अपने मानसिक मानसिक चिंतनों को करते करते निगेटिव की पराकाष्ठा पे आ जाते हैं। यहाँ अर्जुन एक साधारण आदमी की तरह है, जो हम और आप हैं। अर्जुन भी उस विषाद की अवस्था में पहुँच गए हैं और हम भी अक्सरा पहुँच जाते हैं। तो जिस तरह अर्जुन के लिए ये गीता इम्पोर्टेंट है, उसी तरह वर्तमान परिस्थितियों में जो बिल्कुल ही अवसाद और विषाद वाली परिस्थितियाँ चारों ओर है, हम लोगों के लिए भी गीता उतनी ही महत्वपूर्ण है। चलिए ग्यारहवा अध्याय से देखते हैं। श्री भगवान वाच अशोचयानवशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाससे गतासून् गतांसुश्च नानुशोचन्ति पंडिता। श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, तू न शोक करने योग्य मनुष्यों के लिए शोक करता है और पंडितों के से वचनों को कहता है, परंतु जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित जन शोक नहीं करते हैं। अब भगवान यहाँ पे वस्तु स्थिति के बारे में बताना अर्जुन को शुरू करते हैं। न त्वेवाहं जातु नासं, न त्वं नेमे जनाधिपा, न चैव न भविष्यामा सर्वे वयमतः परम। न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था, अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और ना ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे।
अर्थात भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को वस्तु स्थिति बता रहे हैं, अर्थात वो आत्मा की अमरता के बारे में बता रहे हैं। शरीर तो बारंबार जन्म लेता है, मरता है, लेकिन आत्मा वही की वही रहती है। देहिनो अस्मिन् यथा देहे कौ कौमारं यौवनं जरा तथा देहांतर प्राप्तिर्धीरस्तथा न मुह्यति। जैसे जीवात्मा की इस देह में बालकपन, जवानी और वृद्धावस्था होती है, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ति होती है। उस विषय में धीर पुरुष मोहित नहीं होता है। अर्थात शरीर जो है, शरीर की अवस्था बदलती रहती है, आत्मा वही की वही होती है। शरीर कभी शरीर बच्चा, कभी बच्चा होता है, कभी जवान होता है, कभी वृद्ध होता है, लेकिन आत्मा ज्यों की त्यों है। आत्मा वही होती है जिसके शरीर में रहने से शरीर काम करता रहता है, जिसके शरीर से जाने से हमारा सांस भी निकल जाता है, हमारा शरीर काम नहीं करता है। एक तरह से आप आत्मा को चेतना कह सकते हैं, हमारा कॉन्शस, हम, हमारा, हमारी जो चेतना है वही आत्मा है, वही जो हमारा हमें जीवित रखती है। मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुख दुख दा आगमा पायिनो अनित्यास्तास्तीति भारता। हे कुंती पुत्र, सर्दी गर्मी सुख दुख को दुख को देने वाले इंद्रियों और विषयों के संयोग तो उत्पत्ति विनाशशील और अनित्य हैं, इसलिए हे भारत उनको तू सहन कर। अर्थात देखिए, ये श्लोक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें भगवान श्री कृष्ण बहुत स्पष्ट बता रहे हैं कि आपके जीवन में सुख और दुख दोनों ही आता है। जो सुख में सुखी हो गया उससे दुख में दुखी भी होना पड़ेगा, इसलिए इनको सहन करने की आदत डालनी चाहिए हमें। जो प्रसिद्धि या मान मिलने पे अभिमानी हो जाता है, उसे अपमान मिलेगा तो वो विषाद में या अवसाद में चला जाएगा। तो इसीलिए भगवान श्री कृष्ण कहना चाहते हैं, आप किसी भी अति से ग्रसित ना हो।
सुख और दुख दोनों को वो सम आ, सम आ, मानने का बात वो बताते हैं। आगे वो इसकी डिटेल व्याख्या भी करते हैं। अगला श्लोक पंद्रहवा। यम ही न व्यथयान्यते पुरुषं पुरुषभ सम दुख सुखम धीरम सो अमृत्वाय कल्पते। क्योंकि हे पुरुष श्रेष्ठ, दुख सुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष को ये इंद्रिय और विषयों के संयोग व्याकुल नहीं करते, वो मोक्ष के योग्य होता है। अर्थात मोक्ष का मतलब अगर आप ऐसे देखना चाहें लौकिक जीवन में तो सफलता। सफलता कौन प्राप्त करते हैं? जो जो सफलता वही प्राप्त करते हैं जो किसी भी ढंग से फलों के अटैचमेंट से दूर जाते हैं, मतलब जो फल की चिंता नहीं करते हैं, चाहे जैसी भी परिस्थिति हो वो अपने मेहनत पे ध्यान रखते हैं। इसमें भगवान श्री कृष्ण ने बिल्कुल ही स्पष्ट कहा है कि दुख और सुख को समान देखें। अगर आप सुखी होंगे तो दुखी होंगे, दुखी होंगे तो सुखी होंगे। दुख में दुखी होना और सुख में सुखी होना, सुख में सुखी होना अगर हम बंद कर देंगे तो दुख में भी दुखी नहीं होंगे, क्योंकि दोनों ही चीज़ें हमें सेम लगेंगी। देखिए, ये अध्याय बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें आत्मा की अमरता के बारे में ही श्री कृष्ण चर्चा करते हैं और लगातार जो श्लोक हैं इसमें वो आत्मा की अमरता से संबंधित है। इसमें अध्याय दो में जो टोटल श्लोक हैं वो 72 श्लोक हैं और 72 श्लोक में मोस्टली भगवान द्वारा ही कहे गए हैं। और ये सारी सारे श्लोक जो मोस्टली भगवान श्री कृष्ण द्वारा कहे गए वो सारे स्ट्रेंथ को देने वाले हैं, हमारे इनर स्ट्रेंथ को बढ़ाने वाले हैं। क्योंकि ये जो गीता कही गई है ये योगस्थ होकर के भगवान श्री कृष्ण के द्वारा कही गई है और इसके एक एक जो श्लोक हैं वो मंत्र के समान हैं और एक एक श्लोक हमें शिक्षा देते जाते हैं, हमें जीवन में क्या करना है, कैसे करना है, कैसे आगे बढ़ना है। आज यहीं पे अपनी बात समाप्त करते हैं। नेक्स्ट श्लोक की चर्चा अगले एपिसोड में हम लोग करते हैं। तब तक सुनते रहें हमारे चैनल को। धन्यवाद।